रादे रादे दोस्तों, आज की हमारी कहानी है अकबर और बीर्बल की? एक बार बादसाय अकबर ने बीर्बल से पुछा, क्या तुम हमें तीन तरह की खुबियां एक ही आदमी में दिखा सकते हूँ? जी हुचूर, पहली तोत्ते की, दूसरी सेर की, और तीसरी गदे की, परंतु आज नहीं, कल बीर्बल ने कहा, ठीक है, तुम्हें कल का समय दिया जाता है, बादसाय ने इजाज़त देते हुए कहा अगले दिन बीर्बल एक वेक्ति को पालकी में डाल कर लाया, और उसे पालकी से बाहर निकाला, फिर उस आदमी को सराप का एक पेग दिया, सराप पिकर वहें आदमी डर कर बादसाय से विंती करने लगा, हुजूर मुझे माफ कर दो, मैं एक बहुत गरीब आदमी हूँ अगले में बादसाय से बोला, अरे जाओ, तुम दिली के बादसाय हो क्या, हम भी अपने गर के बादसाय है, हमें जदा नकरे मत दिखाओ, बिर्बल ने बताया, यह सेर की बोली है, कुछ तेर बाद उस आदमी को एक पेग ओर दिया गया, वहें नसे में एक तरफ गिर गय और नसे में उट पटांग पडबडाने लगा, बिर्बल ने उसे एक लात लगाते हुए बादसाय से कहा, हुजूर यह गदे की बोली है, बादसाय है खुस हुआ, उन्होंने बिर्बल को बहुत सारा इनाम दिया, धन्यवा दोस्तों, यह थी बिर्बल की अकलमंदी की कहा और में।